नवस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सनमार्ग चैतरमास के सुकल पक्ष की एकादसी को कामदा एकादसी कहते हैं और यह इस बार 12 अप्रेल मंगलवार के दिन मनाई जाएगी वैसे तो अगर हम हिंदू समदसर की माने तो पहली एकादसी है और मानेता है कि इस सुक्तिती पर ब्रत रखकर भगवान नारायन की पुझा अर्चना की जाए तो सारी मनो कामनाए पुर्ण होती है और आपके पित्री अगर प्रेत योनी में हैं तो उनसे उनको मुक्ति मिल जाती है क्योंकि पुरानों में कहा गया है जितना पुन्य कन्यादान से स्वर्न दान से हजारों बरसों की तपस्या से मिलता है उससे अधिक पुन्यफल कामदा एकादसी का ब्रत करने से मिल जाता है पुरैनों में कहा गया है कि कामदा एकादसी का ब्रत करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है और मोक्ष की प्राप्ती होती है इस एकादसी को सर्वकारे सिद्ध और बनोकामना पूरी करने के लिए सबसे ज़्यादा उत्तम माना गया है इस दिन भगवान नरायन की बिदिवत पूजा करें तो घर से कलहकलेस दूर हो जाता है साथी जीवन में सुख सांती संपन्नता आती है और इस ब्रत के प्रभाव से सभी बुरी आदतों से भी छुटकारा मिलता है इस दिन सिबलिंग पर भी एक लोटा जल जरूर अर्पित कीजेगा और जल में आपको काला तिल या आप कुसा घास भी डालकर अर्पित कर सकते हैं कैसे करेंगे पूजा देखे ब्रह्म मुहृत में उठकर असनान बिगरे कर लें समस्त काईयों से निब्रत होकर आप भगवान बिश्णु का स्मरन करते हुए ब्रत का संकल्प लें और भगवान सरी हरी की बिधी विधाओं से पूजा करें भगवान को पीले पुस्प अर्पित करें फिर चंदन का तिलक लगाएं और आप मिठाई या फल का भोग लगाएं कुछ नहीं है तो गुड का भोग लगाएं तूसी के पत्ते डाल कर इसके बाद जल का गलास पारन करके अन गरहन करें तो एकादसी दिन आप अपनी योगेता के अनुसार दान धर्म भी कर सकते हैं ओम नमो भगवते वासु देवाई का जब पूरे दिन करें तो सर्वोत्तम होगा इस एकादसी का ब्रत कथा सुनने से भी बहुत ही जादा जीवन के जो कस्थ हैं उन ने गुरू बसिट से सुना था और गुरू ने उन्हें बताया कि एक बार भोगीपूर नमक नगर में राजा पुंडरिक राजी करते थे उस राज में कई अपसराइं कि नर गंधर्व रहते थे और उसी राज में ललीता और ललित नाम के पती-पत्नी रहते थे दोनों के राजा को पूरी बात बता दी जिससे राजा क्रोधित हो गए और ललित को राक्षस बनने का स्राब दे दिया अब स्राब की बज़ा से वह मनुसे से राक्षस बन गया इससे ललीता को काफी दुख पहुचा और रिसी स्त्रिंगी के पास पहुची तब रिसी ने कामदा ए कादसी का ब्रत रखकर भगवान नारायन से प्राथना की कि मेरे इस ब्रत का फल मेरे पती को प्राथ हो जाए और भगवान नारायन ने पतनी के ब्रत का फल उसके राक्षस बन चुके पती ललित को दे लिया जिससे वह राक्षस एक बार फिर से मनुसे बन गया और यह ब्रत के बारे में कहा जाता है कि सब्रत को रखने से उपासक ब्रम हत्या जैसे पापों से पिचास योनी से भी मुक्त हो जाता है आप चाहते हैं कि पूरा साल खुजियों के साथ ही आए और पूरा साल अच्छा भी थे तो सबसे पहली तो एक बात याद रखिएगा एक लोटा में अगर आप आपके घर में केसर है तो उसमें डाल दें नहीं है तो कोई बात नहीं आप एक लोटा जल ले जाकर सिबलिंग के उपर बिल पत्र डाल कर अर्पित कर दे आपके पास बिल पत्र भी नहीं है तो आप गंगा जल ही जाकर अर्पित कर दे क्योंकि सिबलिंग पर अगर आप सिबजी को परसंद करने के लिए केसर मिला कर या फिर हल्दी मट डालिएगा चंदन डालकर या बिलपत्र डालकर या पीपल का पत्ता डालकर अर्पित कर देते हैं जल तो जीवन की स्वास्त की मुस्किले दूर होती है धन की मुस्किले दूर होती है और इस बीच अनवरत जब कीजिएगा ओम नमसिवा या नमसिवाइका पीपल का पत्ता डाल कर अर्पित करने से सिवलिंग पर स्वास्त की मुस्किलें दूर हो जाती है तो पूरा साल आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा लेकिन अगर धन की मुस्किलें ज़्यादा परिशान करे तब एक सिंपल सा प्रियोग कीजेगा धन की मुस्किल क्योंकि ब्यक्ति को धन की मुस्किल अगर परिशान करे तो वो कहीं न कहीं भीतर से तूट जाता है तो आर्थिक तंगी से मुक्ति अगर चाहते हैं तब एक लोटा जल में कच्चा दूर डालें थोड़ी सी मीठी बस तो इनी सक्कर वेगर डाल दे और अगर आपके लिए संभब हो तब दही घी सहद भी ले लीजेगा यानि कि यह पंचामरिज सिबलिंग पर अरपीत करें और फिर जल अरपीत करें ओम रुद्राय नमा का जब करते हुए पूरा साल धन आएगा धन की कमी आपको महसूस नहीं होगी और भगवान की किरपा से जीवन में खुसियां भी बढ़ेगा लेकिन अगर पित्री दोस परेसान करें पित्री दोस के कारण ना तो तरक्की होती है ना उन्नती होती है ना संतान का सुक मिलता है बेक्ती जहां से चलता है वही रह जाता है कितना भी मेहनत कर ले हर कदम पर ठोकरे मिलती है तब पित्री दोस से बशने के लिए एक लोटा जल ले ले एक चुटकी काला तिल या फिर आप कुसा घास डाल कर सिवलिंग पर अर्पित कर दें तो पित्री दोसों से मुक्ती मिलती है इस एकादसी का ब्रत रखने से समस्त पापों से मुक्ती मिलती है यहां तक की ब्रह्म हत्या जैसे महापाप से भी मुक्ती मिल जाती है अगर हम धार्मिक गरंथों की माने तो भगवान स्री कृष्णे ने द्वार का यूग में स्वेम इसका महात्म अर्ज़ु आप अगर इस दिन बत रखें आप इस दिन अगर कथा का सरबन करें तो एक हजार गौदान के बराबर पुर्ने फल की प्राप्ती मिलती है तो इस एकादसी की महमा बहुत है इस दिन गाए को अपने हातों से गुड़ और काला तिल खिलाएं सारे पाप समाप्त हो जाएंगे और आपके जीवन से परिसानियां भी समाप्त हो जाएगी एकादसी की तिथी के दिन कुछ ऐसे कारे है जो बरजित है घर में जारू नहीं लगाना चाहिए इस दिन बाल नहीं कटवाना चाहिए और ना ही जरुरत से जादा बोलने से मुख से असुद भासा निकलता है बत्र जरूर रखे और तुलसी की पूजा जरूर करें चूरमे का परसाद बितरन करें ओम नमो भगवते वासु दिवाय का जादा से जादा जब करें अगर चंद्रमा गरवड हो तो इस दिन आप दूद का दान कर सकते हैं भगवान स्री हरी की अकेले पूजा ना करें बल नारा नाय बिदमहे वासु देवाय धीमही तन्नो विष्णू प्रचोदयात आप काम क्रोध मद लोब एहंकार से दूर रहिए और ब्रत का कथा जरूर पढ़े और सुले मा लक्ष्मी गनेश जी की भी पूजा करें और द्वादसी को चावल बना कर जरूर खाएं और जो तूलसी का पौधा है वहाँ पर भी साम में जलाना है आपको दीपक लेकिन तूलसी का पत्ता तोड़िएगा मत संभव हो तो इस दिन गेहूं का दान करें और पीपल के ब्रिश के नीचे एक लोटा जल में काला तिल डाल कर आप अरपित करें लेकिन जब आप सिब क्या लेते हैं हरहर महादेव धनिवाद